Welcome to Lakhera coaching centre. मैं आपका Lakhera Coaching centre में स्वागत करता हूं स्टूडेंट। होप आप सभी अच्छे होंगे, ठीक है। और आज हम आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ मैं आपके लिए। जैसे आपको पता ही है कि मेरी सीरीज चली हुई थी। पहली बात तो आ, क्या कहते हैं, सॉरी बोल रहा हूँ मैं आपको, क्योंकि मैं last three to four days से वीडियो नहीं ले पा रहा था, कुछ इंपॉर्टेंट काम आ गया था बीच में, ठीक है। तो अब से रेगुलर रहेंगी वीडियो, तो उसके लिए सॉरी। और मैं बता देता हूँ मैंने क्या क्या हुआ है कि मैं अभी तक हिस्ट्री के तीन पार्ट डाल चुका हूँ, टेन टेन question करके, ठीक है। ज्योग्राफी के आज थर्ड पार्ट है और पॉलिटी के भी थर्ड पार्ट, तीन पार्ट पूरे कंप्लीट डाल चुका हूँ। इसमें क्या करवा रहा हूँ मैं बच्चों, इसमें मैं टेन क्वेश्चंस डेली करवा रहा हूँ। एक तरीके से क्यूज़ भी लगा लो और विद एक्सप्लेनेशन के साथ एक्सप्लेनेशन भी दे रहा हूँ। और सबसे बड़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सारे question previous year के अंदर आए हुए question है और इनसे रिलेटेड जितने भी चार पांच question बनते हैं वो सारे question मैं इन वीडियो में डिस्कस कर रहा हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों। पहला question आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखो Ssc ऑनलाइन में आया हुआ था नौ अगस्त को 2017 के अंदर जो आपका एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है। तो ये सीपीओ और अभी तुम्हें पता है कि अभी आ, क्या कहते हैं railway और आ, क्या कहते हैं ग्रुप डी वगैरह की सबकी डेट जो है वो गवर्नमेंट ने मतलब रिलीज़ कर दी है। तो ये जितने भी अब एग्ज़ाम होंगे सबके अंदर आपको ये प्रीवियस ईयर ज़रूर मिलेंगे आपको। ये स्टैटिक जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट question है, आपको मैं दिखाऊंगा अभी मैं कब कब ये क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है। तो किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? बच्चों एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट question है ये। आज जितने भी क्वेश्चंस लिए ये मैंने कोशिश किया है कि सारे के सारे, देखो मैं टॉपिक वाइज क्वेश्चंस ले रहा हूँ। जैसे सपोज करो अगर सीमाओं की बात हो रही है, सीमाएं जैसे हमारी जो जो बाउंड्री है दूसरे देशों के साथ जो लग रही है, उन बाउंड्री से लेकर मैंने दस इंपॉर्टेंट question ले आया। लेकिन ये भी कंफर्म है कि ये प्रीवियस ईयर में आए हुए question है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? चलो मैं आपको बता देता हूँ नॉलेज में। पहले सबसे पहली बात तो बता देता हूँ, बांग्लादेश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। इसका आंसर होगा सी। अब इसके बारे में थोड़ी सी नॉलेज ले लो, कितनी लगती है? लगभग चार हज़ार छियानवे पॉइंट सेवन किलोमीटर लंबी सीमा लगती है बांग्लादेश के साथ। ये question भी कई बार पूछ लिया जाता है बच्चों। तो सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके साथ लगी होगी? तो आप बोलोगे बांग्लादेश, ठीक है। अब बात करते हैं, कई बार ये भी पूछा जाता है कि कौन कौन से राज्य भारत के बांग्लादेश के संपर्क में या फिर मैं कहूँ तो स्पर्श करते हैं, तो कौन कौन से होंगे बच्चों? पहला होगा त्रिपुरा, आप अपनी कॉपी पेन लेके बैठे, त्रिपुरा, ठीक है। नेक्स्ट होगा आपका मिजोरम, क्या होगा? मिजोरम, ठीक है। उसके बाद बताओगे आप असम, मिजोरम के बाद असम और फिर मेघालय, ठीक है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा बारिश होती है पूरे इंटरनेशनल के अंदर, मेघालय, ठीक है। तो कौन कौन से? त्रिपुरा, मिजोरम, असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल। अब बात करते हैं ये कौन कौन से हो गए राज्य, कौन कौन से दोबारा बताओगे आप? त्रिपुरा, मिजोरम, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल। सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किससे लगती है? तो आप बताओगे बांग्लादेश। Question number next, Question नंबर नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर ये रहा, उत्तर पश्चिम में भारत की भूमि की सीमाएँ किस देश के साथ लगी हुई है? देखो बच्चों, मैं आपको एक बार मैप सा बना देता हूँ एक बार। ये आपका हो गया मैप, ठीक है। अब बात करते हैं, ये आपका हो गया मैप। देखो इधर ये क्या, ये कौन सा होता है हमारा, ये होता है हमारा उत्तर, ठीक है, ये होता है हमारा पश्चिम, और ये होता है हमारा पूर्व, और ये होता है हमारा सॉरी उत्तर दक्षिण। ये कौन सा होगा, उत्तर दक्षिण पूर्व और पश्चिम, ठीक है। ये बात क्लियर होगी। अब मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा नॉलेज देता हूँ आपको कि जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है ना, आ, अगर मैं दक्षिण की बात करूँ तो दक्षिण में लगता है श्रीलंका। क्या लगता है? श्रीलंका। दक्षिण के अंदर क्या लगेगा? श्रीलंका लगेगा। ओ शिट, देखो दोबारा बना देता हूँ मैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये वाला इलाका जो है ये दक्षिण है, तो दक्षिण में कौन लगेगा? श्रीलंका, नीचे की साइड। फिर अब अगर मैं ऊपर की बात करूँ, पूर्व की बात करूँ, तो पूर्व में, पूर्व भाग में बांग्लादेश लगेगा। क्या लगेगा? बांग्लादेश और म्यांमार, ठीक है। अब बात करते हैं कि अब भाई question जो पूछा था उसका बता देते हैं। देखो इसने क्या पूछा था, उत्तर और पश्चिम। तो ये क्या है, ये हमारा उत्तर है और ये हमारा पश्चिम है। तो यहाँ पर पूछा है, तो यहाँ पर कौन सा होगा बच्चों? पाकिस्तान होगा। क्या होगा? पाकिस्तान। तो आपको एक question बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। बड़े इंपॉर्टेंट question है, इसके साथ जितने भी अब मैंने question बताए हैं सारे question आते हैं, ठीक है। तो अब question नंबर हम नेक्स्ट पर चलते हैं। चलो भैया नेक्स्ट question, हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा चीन के साथ लगती है? ठीक है, किस जिले की सीमा, मतलब क्या कहते हैं, इस देखो ये Ssc 2006 में मैट्रिक स्तरीय परीक्षा में आया था, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा चीन के साथ लगती है? हिमाचल प्रदेश, देखो हिमाचल प्रदेश अब कहाँ पर है और सबसे बड़ी बात ये चीन भी कहाँ है। तो देखो देवताओं की भूमि बोला जाता है इसको, क्या बोला जाता है? देवताओं की भूमि किन्नौर, ठीक है। किन्नौर हिमाचल प्रदेश के शिमला के ऊपर है, जो भारत और सीमा से लगा हुआ जिला है, ठीक है। तो किन्नौर इसका आंसर हो जाएगा। Question number next, question number next क्या कहता है बच्चों? राज्य समूह जिनके मणिपुर की सीमा लगी हुई है। राज्य समूह भाई मणिपुर के साथ कौन कौन सी सीमाएँ लगी हुई है वो देखना, वो भी राज्य के अंदर। तो बच्चों ये इंपॉर्टेंट question है, ये भी देखो ग्रुप डी और सी दोनों में आया था स्टेनोग्राफ में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर मैं आपको दो मिनट देता हूँ, सोचो, फिर उसके बाद मैं इसका आंसर बता दूंगा। तो बच्चों क्या होगा? नागा, नागालैंड, मिजोरम और मेघालय मणिपुर की सीमाओं के साथ लगा हुआ राज्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, question नंबर नेक्स्ट, भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र कौन सा है? सबसे बड़ा संघ राज्य कौन सा है? सबसे बड़ा संघ राज्य कौन सा है? तो आप बताओगे। देखो वैसे अगर मैं बात करूँ उस वक्त जब ये question पूछा गया था तो इसका आंसर था अंडमान निकोबार द्वीप समूह। क्या था? अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है, सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र। लेकिन अब अगर इसका आंसर का रिप्लाई करूँ तो अब होगा बच्चों इसका होगा क्या? लद्दाख। क्या होगा? लद्दाख। क्यों? सुनना, क्योंकि 31 अक्टूबर को, इंपॉर्टेंट question है बच्चों, 31 अक्टूबर 2019 को, 31 अक्टूबर 2019 को लद्दाख और जम्मू कश्मीर को अलग कर दिया गया। तो अब सबसे बड़ा राज्य अगर पूछा जाएगा तो आप बताओगे लद्दाख, ठीक है। बड़ा ही एक हिस्टोरिकल डिसीजन था बीजेपी गवर्नमेंट का, जो क्या कहते हैं 370, आर्टिकल 370 को हटा दिया गया था, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़े, question नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से वह राज्य कौन सा है जिसकी सीमा म्यांमार से नहीं लगती? म्यांमार से सीमा नहीं लगती, ऐसा कौन सा राज्य है? देखो ये एसएससी मैट्रिक 2008 में आया हुआ question है, तो आपको मैं 10 सेकंड देता हूं, आप इसका आंसर बताएं, ठीक है। तो म्यांमार से नहीं लगता, इसका आंसर होगा असम। क्या होगा बच्चों? असम। इसके बारे में थोड़ा सा और बता देता हूं। असम राज्य की सीमा म्यांमार को स्पर्श नहीं करती, जबकि किस किस के साथ करती है? अरुणाचल प्रदेश के साथ भी करती है, मिजोरम के साथ भी करती है, मणिपुर के साथ भी करती है और एक नागालैंड के साथ भी इसकी सीमा साझा करते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, question नंबर नेक्स्ट। अगर बच्चों आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, थोड़ी बहुत भी हेल्पफुल है, तो आप इस वीडियो को लाइक करें। एक बात बताता हूँ बच्चों, भीड़ का हिस्सा मत बनो, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं होगा इस वीडियो में, प्रॉपर वे में आपको एक्सप्लेनेशन दी जाएंगी। और आप देख लेना Delhi police के अंदर आप जितनी भी मैं वीडियो डाल रहा हूँ ये सब भर भर कर आपको क्वेश्चंस मिलेंगे आपको, और मैं आपको दिखा भी रहा हूँ नीचे ये आए हुए क्वेश्चंस भी हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, भारत के कितने राज्य नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं? नेपाल के साथ देखो भाई, अब ये सीमा वाला टॉपिक ही मैंने अभी थर्ड पे ही क्यों उठा लिया, क्योंकि इसका सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रीज़न ये है, अभी जो हमारी सीमाओं के साथ, बाउंड्री के साथ जो हमारी अभी परेशानी चल रही है, चाइना के साथ भी चल रही है, पाकिस्तान के साथ भी चल रही है, इवन नेपाल के साथ भी चल रही है, ठीक है। तो अब इसलिए ये क्वेश्चंस आने बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है, कि भाई कौन कौन सी सीमा किस किस राज्य के साथ है, इस तरीके से। चलो फिर question नंबर, इसका आंसर क्या होगा? देखो एसएससी में आया question है ये 2017 के अंदर, भारत के कितने राज्य नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं? तो आप बताओगे पांच राज्य ऐसे हैं जो सीमा साझा करते हैं। कौन कौन से हैं अब वो सुनो, उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड, यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम, ठीक है, सिक्किम। कौन कौन से? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, पाँच राज्य हैं जो नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। ठीक है बच्चों, question नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से सही जोड़ा कौन सा है? इसमें से हमें सही जोड़ा पहचानना है कि भाई इसमें से सही जोड़ा कौन सा है, कौन सा जोड़ा सही है। देखो भाई एक एक करके बात करें। असम की राजधानी क्या है पता है आपको? दिसपुर। क्या है? दिसपुर। ठीक है, असम की राजधानी क्या है? दिसपुर। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है? ईटानगर। कौन सी है? ईटानगर। ठीक है, और अब बात करते हैं नागालैंड की जो राजधानी है वो कौन सी है? कोहिमा। और त्रिपुरा की कौन सी है? अगरतला। तो इसमें सही कौन सा है? त्रिपुरा अगरतला। तो ये वाला पॉइंट बिल्कुल परफेक्ट है। और देखो F C I question, F C I 2012 में ये question आया हुआ इंपॉर्टेंट question है। तो त्रिपुरा की राजधानी कौन सी है बच्चों? अगरतला। अगरतला किसकी राजधानी है बच्चों? त्रिपुरा की है। ठीक है, question नंबर नेक्स्ट है अपने पास। देखो Ssc F C I 2012 के अंदर आया हुआ है, राज्यों के किस समूह के साथ नागालैंड की सीमा आ, साझा आ, मतलब आ, साझी सीमाएँ हैं। ठीक है, नागालैंड के साथ। तो आपको इसका आंसर बताएँगे। ठीक, मैं आपको पाँच सेकंड देता हूँ, फिर इसका आंसर आप रिप्लाई करें। अभी मणिपुर के बारे में पूछा गया था, अब नागालैंड के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। किसके बारे में? नागालैंड के बारे में। तो इसका आंसर होगा बच्चों अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर। तो इसका आंसर होगा बी ऑप्शन। देखो अगर जितने भी बच्चे हैं कुछ मत करो, मेरा एक तो टेलीग्राम चैनल है उस पर मैं क्या कहते हैं पीडीएफ डाल देता हूँ डेली। पीडीएफ जैसी वीडियो देखी एक बार पीडीएफ देख ली, बात खत्म, एक बार रिवाइज कर लिया किसका क्या आंसर है, उसका मैंने नीचे आंसर नहीं लिखा है इसी वजह से। ठीक है, और अगर आपको ये क्वेश्चन आते हैं तो कुछ मत क्या करो, वीडियो पोस्ट करो कमेंट बॉक्स में, वीडियो पोस्ट करो कमेंट बॉक्स में, उसके आंसर रिप्लाई करते रहो और फिर आपको पता लग जाएगा आपने कितने टोटल आंसर रिप्लाई सही किए हैं। ठीक है, question नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो बताओगे आप। देखो देहरादून और उत्तराखंड साफ साफ दिख रहा है कि ये देहरादून जो है ये कहाँ पर है? उत्तराखंड के अंदर है, उत्तर प्रदेश के अंदर नहीं है, उत्तर प्रदेश के अंदर नहीं है। तो ये जोड़ा क्या है? गलत है। डन, आगे बढ़े। देखो एसएससी स्टाफ सिलेक्शन के अंदर आया था, सेक्शन ऑफ में आया था 2006 के अंदर। ठीक है, question नंबर नेक्स्ट, भारत ने किस देश के साथ अपनी सीमा मानचित्रों की अदला बदली की थी? तो किसके साथ की थी बच्चों? बांग्लादेश के साथ मानचित्र, मानचित्रों का अदला बदली कर दी थी। उधर से भारत में स्थित 111 क्षेत्र बांग्लादेश को और बांग्लादेश द्वारा बांग्लादेश में स्थित 11 क्षेत्रों का सौंपा गया था सीमा। तो बच्चों ये वीडियो यहीं तक ही थी। आपको कैसी लगी ये वीडियो ये ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना और शेयर करना जितने भी अपने आपके फ्रेंड्स हैं। ठीक है, हाँ इतनी है कि इस वीडियो में आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा प्रॉपर वे में, ना कुछ सिस्टम क्या है, बस खाली आपको एक प्रॉपर वे में नॉलेज दी जाएगी। कोशिश रहेगी इतने क्वेश्चंस करा दिए जाएँ पेपर से पहले कि आपके, आपका एग्जाम अच्छे से निकल जाए। तो thank you so much, जय हिंद, जय भारत।